नमस्कार, द स्टेट Sentinel में आपका स्वागत है और मैं हूं राहुल सिंह। एक प्रोफेसर, एक टीचर और एक पुलिस कर्मचारी को टर्मिनेट कर दिया गया है क्योंकि वो टेरर लिंक से संबंध रखते थे। खबर कश्मीर से आ रही है। अब से थोड़ी देर पहले ये सार साफ सामने हो चुका है कि कश्मीर में ये तीनों के तीनों जो है वो टेरर लिंक से संबंध रखते हैं। कहीं ना कहीं जो आतंकवाद है उनको कुछ ना कुछ जो इन्फॉर्मेशन है वो मुहैया करवाते होंगे, उनका साथ देते होंगे, किसी न किसी तरीके से ये उनसे संबंध रखते थे, जिसके चलते इन्हें टर्मिनेट कर दिया गया है। अब बात आती है इनके नामों की और कहाँ पर ये इस वक्त जो है वो काम कर रहे थे ऐसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय। सबसे पहले बात करें तो जो प्रोफेसर हैं वो केमिस्ट्री के प्रोफेसर हैं, कश्मीर यूनिवर्सिटी में ये जॉब करते हैं और इनका नाम है अल्ताफ़ हुसैन पंडित। इन्हें टर्मिनेट कर दिया गया है। दूसरा नाम है मोहम्मद मकबूल हजाम, ये टीचर हैं स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में, ये भी कश्मीर में है। और गुलाम रसूल जो जम्मू कश्मीर पुलिस कांस्टेबल हैं, यानी जम्मू कश्मीर पुलिस में वो कांस्टेबल हैं, जो हमारे पास जानकारी आई है, तो इन तीनों को टेरर लिंक के चलते जो है वो टर्मिनेट कर दिया गया है। एक बहुत बड़ा खुलासा जो है वो हमारे जो हमारी सिक्योरिटी के लोग हैं, जो हमारी इंटेलिजेंस है, उनके द्वारा किया गया है और लगातार इन लोगों पर शिकंजा कसा जा रहा है और देखा जा रहा था कि कौन लोग जो हैं जो हमारे ही देश का खाते हैं, हमारे देश में रहते हैं, हमारे देश में सरकारी ओहदों पर बैठे हुए हैं, लेकिन काम वो पाकिस्तान परस्त लोगों का करता है, पाकिस्तानियों को करते हैं, आतंकवादियों को शह देते हैं, उन तक जो है इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं। और ये भी बता दें क्योंकि under article 3112 C of constitution of India के तहत जो है इन पर यह कार्रवाई की गई है और ये सीधे तौर पर अब इन तीनों को जो है टर्मिनेट कर दिया गया है। अब आप संभव, आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक तो कश्मीर यूनिवर्सिटी का केमिस्ट्री का प्रोफेसर है, दूसरा एक टीचर है, अध्यापक है, और तीसरा पुलिस में कांस्टेबल है। यानी कि बड़े, बहुत बड़ा अगर देखा जाए तो एक ये टेरर लिंक हो सकता है। किस तरह की जानकारी जो है ये उन आतंकवादियों तक पहुंचाते होंगे, क्या-क्या चीज़ें वो उनको देते होंगे, या फिर किस तरह की इंफॉर्मेशन या कहाँ-कहाँ ये उनको पनाह के लिए, ये भी हो सकता है कि इनके द्वारा ही आतंकवादी जो है एक जगह से दूसरी जगह जो है वो जा जाते होंगे, वो इस तरह की इंफॉर्मेशन भी जो है वो उनको देते होंगे। और बहुत सारे कयास और भी लगाए सक, जा सकते हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा जो है ये खुलासा हुआ। हमारी इंटेलिजेंस ने बखूबी पूरी बारीकी से इस चीज़ को देखा, क्योंकि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, इन ओहदों पर बैठे हुए हैं और कहीं ना कहीं कोई गलती ना हो जाए, कोई इस जब हमारे इंटेलिजेंस है वो पूरी एक पुख्ता रिपोर्ट लेकर ही आते हैं, हर चीज़ को जांचा जाता है, तब उसके बाद ही इस तरह की कार्रवाई जो है वो की जाती है। और ऊपर से नीचे तक जो है खंगाला जाता है कि कहाँ कहाँ से इन लोगों के संबंध जो है वो बने हुए। हालांकि अभी तीन लोगों को ही टर्मिनेट किया गया है, अभी इसके बाद और कितने लोग इनके साथ जुड़े हुए थे, जो इस तरह के काम कर रहे हैं। इससे पहले भी टेरर लिंक से जुड़े हुए जो लोग थे, जो सरकारी ओहदों पर बैठे हुए थे, उन्हें तो टर्मिनेट कर दिया गया था और उसके बाद उन पर मुकदमा या कार्रवाई जो है वो भी की जा रही है। अब इन लोगों पर भी कार्रवाई की जाएगी, उन, इनसे जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो भी कलेक्ट की जाएगी हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस द्वारा, हमारी इंटेलिजेंस द्वारा, क्योंकि जानकारी ली जाएगी कि किन किन लोगों के साथ इनके संबंध रहे हैं, किन टेरर ग्रुप के साथ, किन संगठनों के साथ ये जुड़े हुए हैं, कब से जुड़े हुए हैं, कैसे इनका लिंक उनके साथ हुआ, क्या क्या इन्फॉर्मेशन इन्होंने उनके साथ सार्वजनिक की है और आगे क्या उन आतंकवादियों के मंसूबे या प्लान बनाए होंगे, शायद इनके पास वो भी सारी जानकारी होगी। लेकिन आगे वो सिर्फ हमारी जो इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंस है, जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, वो अपना काम बखूबी निभाएगी। लेकिन एक बहुत बड़ा खुलासा और एक बहुत बड़े लेवल पर ये देखा जाए तो टेरर लिंक का ये काम जो है वो हो रहा था, क्योंकि ये सरकारी ओहदों पर बैठे हुए थे। एक तरफ हमारे युवा हैं जो लगातार सड़कों पर घूम रहे हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, लाठियां खाते हैं, डंडे खाते हैं और यही सोचते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ तो उनके लिए जुगाड़ हो, कुछ तो उनके लिए बने, कुछ ना कुछ तो सरकारी ओहदे पे जो एक जो रिक्रूटमेंट निकलती है उनके लिए निकले, क्योंकि बहुत लंबे समय से जो है बहुत सारे हमारे जो युवा है वो बेरोजगारी से जूझ रहे हैं और कईयों की तो उम्र तक गुजर गई है और अब वो कहीं ना कहीं कुछ और जो है अपना जीवन व्यापन करने की कोशिश कर रहे हैं। पढ़ाई लिखाई इतनी ज़्यादा की होती है क्योंकि आगे उन्हें ये भी सोचना पड़ता है कि अगर हमें जॉब ही नहीं मिली तो हम क्या काम जो है वो क्या करेंगे, और आए दिन आपको ये चीज़ें देखने को भी मिलती है। और दूसरी तरफ वो लोग जो सरकारी ओहदों पर बैठे हुए हैं, शायद इन्हें नौकरी जो है बड़ी आसानी से मिल गई होगी, आसानी से ये उस सीट पर बैठ गए होंगे, लेकिन काम आप समझ सकते हैं कैसे ये कर रहे हैं, क्योंकि ये क्या लालच है कहीं ना कहीं, क्योंकि जो भी टेरर लिंक से जुड़े होते हैं उनसे कहीं ना कहीं उनको पैसा भी मुहैया होता है कि कितना पैसा इन लोगों ने उनसे लिया होगा, जो आतंकवादी है, जो, जो ग्रुप है, जो उनके जो बड़े-बड़े लोग हैं, कौन लोग ये करवाते हैं, कितना पैसा इनके पास आया होगा, वो बैंक डिटेल भी अब जो है वो देखी जाएगी। लेकिन बहुत बड़ा खुलासा जो है वो अब हुआ है। सबसे बड़ी बात, ये शिकंजा आगे भी चलता रहेगा और लगातार इन लोगों के संपर्क में और कौन लोग हैं उन पर भी शिकंजा कसा जाएगा। फिलहाल दीजिए इजाजत, दीपक भंडारी का साथ राहुल सिंह, the state Sentinel के लिए नमस्कार।